आज आमने-सामने होगी हैदराबाद और दिल्ली,जानिए किसका पलड़ा होगा भारी। शानदार फॉर्म में चल रहे हैदराबाद के खिलाफ Indian T twenty league match से पहले दिल्ली के कप्तान श्रेयस अय्यर को निचले क्रम के अनियमित प्रदर्शन की समस्या से पार पाना होगा। पंजाब के खिलाफ निचले क्रम के बल्लेबाज टिक नहीं सके। इससे पहले कोलकाता के खिलाफ भी यही हाल हुआ था। दूसरी ओर लगातार दो जीत दर्ज करके हैदराबाद के हौसले बुलंद हैं। दिल्ली ने तीन बार की पूर्व चैंपियन मुंबई को हराकर शानदार शुरुआत की थी, लेकिन उसके बाद से निचला क्रम उसकी परेशानी का सबब बना हुआ है। दिल्ली चार मैच के बाद दो जीत के साथ पांचवें स्थान पर है। कोलकाता के खिलाफ आखिरी ओवर में टीम छह रन नहीं बना सकी और मैच सुपर ओवर तक खिंच गया। सुपर ओवर में rabada के शानदार यॉर्कर के चलते टीम जीत सकी। पंजाब के खिलाफ दिल्ली ने पिछले मैच में आखिरी सात विकेट महज आठ रन के भीतर गंवा दिए और चौदह रन से मैच हार गई। दिल्ली के पास rabada के अलावा ट्रेंट बोल्ट और ईशांत शर्मा जैसे गेंदबाज हैं। नेपाल के लेग स्पिनर संदीप ने भी अच्छा प्रदर्शन किया है। असली मुकाबला rabada और क्रिस मॉरिस जैसे दिल्ली के तेज गेंदबाजों और शानदार प्रदर्शन कर रहे डेविड वार्नर और जॉनी बेयरस्टो जैसे हैदराबाद के बल्लेबाजों के बीच होगा। वार्नर और बेयरस्टो ने इस साल तीन मैचों में शतकीय साझेदारियां की हैं। कोलकाता के खिलाफ 118 रन की साझेदारी के बाद उन्होंने राजस्थान के खिलाफ 110 और rcb के खिलाफ एक सौ पचासी रन जोड़े हैं। बेंगलोर के खिलाफ पिछले मैच में वार्नर और बेयरस्टो दोनों ने शतक जमाए थे। हैदराबाद ने जीत की राह पर वापसी की और अब वे इसकी हैट्रिक लगाना चाहेंगे। अफगान स्पिनर मोहम्मद नबी और राशिद खान ने भी जीत सूत्रधार की भूमिका निभाई, जबकि तेज गेंदबाज संदीप शर्मा ने चार विकेट लिए। लेकिन अनुभवी तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार का डेथ ओवर में औसत प्रदर्शन चिंता का सबब बना हुआ है। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए द यूपी हेडलाइंस।
देश और दुनिया की सबसे पहले खबर पाने के लिए हमारे चैनल द यूपी हेडलाइंस को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें।